नमस्ते, मैं चंद्रशेखर आप सभी को मैं अपने चैनल diligent academy में स्वागत करता हूं। हम लोग बिहार एसएससी के लिए एक मैथ का सीरीज स्टार्ट किए थे, जिसमें हम लोग प्रत्येक दिन बिहार एसएससी में आए हुए मैथ का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और उस पर आधारित मैथ का क्वेश्चन कर रहे हैं। चलिए आज उस सीरीज में हम लोग आगे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हमारा क्वेश्चन है किसी मशीन का क्रय मूल्य हर वर्ष दस प्रतिशत की दर से घटता जाता है। वह तीन वर्ष पहले खरीदा गया था एवं इसका वर्तमान मूल्य आठ हजार सात सौ अड़तालीस रुपया है। उसका क्रय मूल्य कितना था? हमें क्या निकालना है? क्रय मूल्य निकालना है। तो देखिए हमने मान लिया कि उस मशीन का क्रय मूल्य एक सौ रुपया था। हमने मान लिया कि उस मशीन का क्रय मूल्य एक सौ रुपया था। तो हमें क्वेश्चन में दिया कि मशीन का मूल्य जो है हर वर्ष दस प्रतिशत कम हो रहा है, यानी एक वर्ष के अंत में इसका मूल्य क्या हो जाएगा? इस एक्स का नब्बे प्रतिशत हो जाएगा। और उसके एक वर्ष के अंत में इसका मूल्य क्या हो जाएगा? इसका नब्बे प्रतिशत हो जाएगा। और उसके एक वर्ष के अंत में मूल्य क्या हो जाएगा? इसका नब्बे प्रतिशत हो जाएगा। यानी वर्तमान में हमारा यह मूल्य हो जाएगा। और वर्तमान में हमें मूल्य क्या दिया हुआ है? आठ हजार सात सौ अड़तालीस रुपया दिया हुआ है। तो देखिए हम इस इक्वेशन से x का वैल्यू निकाल सकते हैं। हम इस इक्वेशन से x का वैल्यू निकाल सकते हैं। यहां से हमारा यहां से हमारा एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, इस एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, इस एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। अब देखिए हम नौ से इसे काटेंगे तो ये नौ से कितने बार में जाएगा? नौ से नौ बार में जाएगा। हाथ में क्या आ जाएगा? छह चौसठ चौसठ, नौ से सात बार में जाएगा, हाथ में एक अट्ठारह, दो बार में जाएगा। अब देखिए हम इसे फिर से नौ से काट लें तो नौ से एक बार में जाएगा, जीरो आठ बार में जाएगा। फिर से इसे नौ से काटेंगे तो ये कितने बार में जाएगा? बारह बार में जाएगा। अब देखिए हम यहाँ से क्रॉस गुना कर लेंगे तो यहाँ से हमारा x का वैल्यू निकल के आ जाएगा। यहाँ से हमारा x क्या हो जाएगा? X हो जाएगा बारह गुने दस गुने सौ हो जाएगा, इक्वल टू हमारा क्या निकल के आ जाएगा? बारह हजार रुपया। यहां से हमारा x का वैल्यू क्या निकल के आ गया? X का वैल्यू हमारा निकल के आ गया बारह हजार रुपया। यानी उस मशीन का क्रय मूल्य क्या होगा? बारह हजार रुपया होगा। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया? बारह हजार रुपया निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हमारा क्वेश्चन दिया ए जमा बी का योग दो सौ उन्नीस के बराबर है। ए सी से पांच कम है लेकिन बी से सात अधिक है। सी किस संख्या के बराबर है? हमें क्या निकालना है? सी का मान निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया कि ए जो है सी से पांच कम है लेकिन बी से सात ज्यादा है। तो देखिए हमने मान लिया कि ए जो है एक्स के बराबर है, ए जो है एक्स के बराबर है। तो हमें क्वेश्चन में दिया हुआ कि ए जो है सी से पांच कम है, यानी सी क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा एक्स प्लस का पांच। सी क्या हो जाएगा? एक्स प्लस का पांच। और हमें क्वेश्चन में दिया कि लेकिन बी से सात अधिक है, यानी बी क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा एक्स माइनस सात हो जाएगा। बी किसके बराबर हो जाएगा? एक्स माइनस सात के बराबर हो जाएगा। अब देखिए हमें क्वेश्चन में और दिया हुआ है ए जमा बी का हमें योग दिया हुआ है। ए जमा बी का हमें योग कितना दिया हुआ है? दो सौ उन्नीस दिया हुआ है। और हम यहां से अगर योग निकालेंगे, हम यहां से ए प्लस बी निकालेंगे तो यहां से हमारा क्या हो जाएगा? यहां से हमारा हो जाएगा x plus x minus सात, ये किसके बराबर हो जाएगा, 219 के बराबर हो जाएगा। अब देखिए हम यहाँ से इस इक्वेशन से x का वैल्यू निकाल सकते हैं। यहां से हमारा क्या हो जाएगा, यहां से हमारा हो जाएगा दो एक्स और इस माइनस सात को उस साइड लेके जाएंगे तो माइनस में तो हमारा प्लस में हो जाएगा, यानी ये हमारा क्या हो जाएगा 226 हो जाएगा, 226। यहां से हमारा x क्या निकल के आ जाएगा, हम इसे दो से काटेंगे तो ये दो से कितने बार में जाएगा, एक बार में, एक बार में तीन, यानी यहां से हमारा x निकल के आ गया 113, यानी a किसके बराबर होगा 113 के बराबर। तो हमसे पूछ रहा है कि c जो है किसके बराबर होगा, c किसके बराबर है, c जो है किसके बराबर है, x plus पांच के बराबर है, और x का वैल्यू क्या निकल गया है 113, यानी 113 में अगर हम पांच ऐड करेंगे तो ये c के बराबर निकल के आ जाएगा। यहां से हमारा c क्या निकल के आ गया 118 निकल के आ गया। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया 118 निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है एक नाव स्थिर जल में ग्यारह किलोमीटर पर घंटा की गति से जाती है, यदि धारा की गति तीन किलोमीटर पर घंटा है तो नाव द्वारा धारा के विपरीत दिशा में छप्पन किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा। नाव जो है धारा के विपरीत दिशा में छप्पन किलोमीटर जा रही है, तो देखिए नाव जब धारा के विपरीत दिशा में जाती है तो उस केस में क्या होता है, नाव का स्पीड और धारा की स्पीड माइनस होता है, और जब नाव धारा की दिशा में जाती है तो उस केस में क्या होता है, नाव का स्पीड और धारा की स्पीड ऐड होता है। तो यहाँ जो है नाव धारा के विपरीत दिशा में जा रही है तो यहाँ क्या होगा, नाव का स्पीड और धारा का स्पीड माइनस होगा। तो देखिए शांत जल में नाव का स्पीड हमें क्या दिया ग्यारह किलोमीटर पर घंटा, यानी हमें x का वैल्यू क्या दिया हुआ है, x का वैल्यू हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है ग्यारह किलोमीटर, ग्यारह किलोमीटर पर घंटा, और हमें धारा की गति यानी हमें y का वैल्यू क्या दिया हुआ है, y का वैल्यू हमें दिया हुआ है तीन किलोमीटर पर घंटा। तो हम यहां से धारा के विपरीत दिशा का हम स्पीड निकाल सकते हैं, यानी नाव जब धारा के विपरीत दिशा में जाएगी तो उस केस में क्या होगा, नाव का स्पीड और धारा का स्पीड माइनस हो जाएगा, यानी हम यहां से ग्यारह किलोमीटर पर घंटा में से माइनस करेंगे तीन किलोमीटर पर घंटा, तो धारा के विपरीत दिशा का हमारा स्पीड निकल के आ जाएगा। धारा के विपरीत दिशा में स्पीड क्या हो जाएगा, आठ किलोमीटर पर घंटा होगा। अब देखिए धारा के विपरीत दिशा में कितना दूरी चल रही है नाव, दूरी कितना चल रही है छप्पन किलोमीटर। अब देखिए हमें जो है धारा के विपरीत दिशा में जो दूरी चल रही है वो हमें क्वेश्चन में क्या दिया है छप्पन किलोमीटर दिया हुआ है, और धारा के विपरीत दिशा में नाव का स्पीड हमारा क्या निकल गया गया आठ किलोमीटर पर घंटा, यानी हमें डिस्टेंस पता है और स्पीड पता है तो हम यहाँ से टाइम निकाल सकते हैं। हम यहाँ से टाइम निकाल सकते हैं। टाइम निकालने के लिए हम इस डिस्टेंस में यानी छप्पन किलोमीटर में हम भाग देंगे आठ किलोमीटर पर घंटा से, तो हमारा यहाँ से समय निकल के आ जाएगा। आठ से छप्पन कितने बार में जाएगा, सात बार में, यानी यहाँ से हमारा समय क्या निकल के आ जाएगा, सात घंटा निकल के आ जाएगा। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, सात घंटा निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया एक कार्य को कुछ लोग बारह दिन में पूरा कर सकते हैं, इससे आधे कार्य को इन लोगों से दोगुने लोग कितने दिन में पूरा करेंगे। तो देखिए हम इस क्वेश्चन को एमडीएच फार्मूला से बना सकते हैं। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि एक कार्य को कुछ लोग बारह दिन में पूरा करते हैं। तो देखिए हमने मान लिया कि लोगों की संख्या एक्स है, हमने मान लिया कि एक्स लोग, एक्स लोग एक काम को बारह दिन में पूरा कर सकते हैं। तो हमसे पूछ रहा है कि इससे आधे काम को, इससे आधे काम को इससे दुगुने लोग, यानी पहले एक्स लोग थे, अब कितना लोग हो गए, टू एक्स लोग हो गए, इस काम को कितना दिन में करेंगे। तो देखिए हम यहां से दिन निकाल सकते हैं इस इक्वेशन से। यहां से हमारा क्या हो जाएगा, यहां से हमारा हो जाएगा एक्स गुने बारह बराबर ये दो हमारा ऊपर चला जाएगा, यानी ये हो जाएगा दो एक्स गुने दो गुने हमारा क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। अब देखिए हम यहां से एक्स से एक्स काट सकते हैं, हम यहां से इस दो से बारह को काटेंगे, ये कितने बार में जाएगा, छह बार में। इस दो से छह को काटेंगे, ये कितने बार में जाएगा, तीन बार में। यानी यहां से हमारा डी क्या निकल के आ गया, यहां से हमारा डी निकल के आ गया तीन दिन। यानी हमारा आंसर क्या हो जाएगा, तीन दिन हो जाएगा। हमारा आंसर क्या हो जाएगा, तीन दिन हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया इक्यासी रुपए को ए बी तथा सी में इस प्रकार बांटा जाता है कि ए को बी से दुगुना तथा सी को ए के तिगुना से छह रुपया अधिक मिलता है, तो ए का भाग क्या है। हमें क्या निकालना है, ए का हिस्सा निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ए को बी से दुगुना, तो हमने मान लिया कि उस राशि में से बी को एक्स रुपया मिल रहा है। हमने मान लिया कि उस राशि में से बी को एक्स रुपया मिल रहा है, तो ए को कितना मिल रहा होगा, इसका दुगुना, यानी ए को कितना मिल रहा होगा, टू एक्स रुपया मिल रहा होगा। अब देखिए हमें क्वेश्चन में आगे क्या दिया है कि सी को ए के तिगुना से छह रुपया अधिक मिल रहा है, यानी सी को कितना मिल रहा होगा, इसका तिगुना से छह रुपया अधिक, यानी छह एक्स प्लस छह रुपया मिल रहा होगा। अब देखिए तीनों का हिस्सा हमें पता चल गया, तो हम यहां से तीनों का हिस्सा का अगर योग करेंगे तो ये किसके बराबर हो जाएगा, इक्यासी रुपए के बराबर हो जाएगा। यानी हम यहां से लिख सकते हैं x plus दो एक्स प्लस छह एक्स प्लस छह इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा इक्यासी। अब देखिए हम यहाँ से हम यहाँ से इसे ऐड करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, नौ एक्स प्लस छः इक्वल टू क्या हो जाएगा, इक्यासी हो जाएगा। यहाँ से हमारा नौ एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, इस छः को उस साइड लेके जाएंगे तो प्लस में है तो माइनस में हो जाएगा, यानी इक्यासी में से छः माइनस करेंगे ये हमारा क्या हो जाएगा, पचहत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से हमारा एक्स क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा पचहत्तर बटा नौ। देखिए एक्स का वैल्यू हमें पता चल गया, तो हमसे पूछ क्या रहा है ए का भाग, ए का भाग क्या है, टू एक्स है, यानी हम यहाँ से टू एक्स निकाल सकते हैं। हम इसमें टू से गुणा करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एक सौ पचास बटा नौ हो जाएगा। एक सौ पचास में अगर हम नौ से भाग देंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, नौ से एक बार में जाएगा, हाथ में क्या हो जाएगा, हाथ में छः यानी साठ, साठ जो है नौ से कितने बार में जाएगा, छः बार में। साठ जो है नौ से कितने बार में जाएगा, छः बार में, हाथ में क्या आ जाएगा, छः आ जाएगा, पॉइंट लगाएंगे साठ हो जाएगा, यानी छः बार में जाएगा, छः बार में। यानी यहां से हमारा क्या निकल के आ गया, सोलह पॉइंट छः छः रुपया निकल के आ गया। ए का भाग क्या निकल के आ गया, सोलह पॉइंट छः छः रुपया निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया एक क्रिकेट टूर्नामेंट में छह विभिन्न टीमों के लिए उनहत्तर खिलाड़ी है, प्रत्येक टीम में कम से कम ग्यारह खिलाड़ी है, किसी एक टीम के लिए सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया है कि छह विभिन्न टीम है, छह जो है विभिन्न टीम है और प्रत्येक टीम में कम से कम ग्यारह खिलाड़ी है, प्रत्येक टीम में कम से कम ग्यारह खिलाड़ी है, तो टोटल खिलाड़ियों की कम से कम संख्या क्या होगी, छियासठ होगी। और हमें क्वेश्चन में खिलाड़ियों की संख्या क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में खिलाड़ियों की संख्या दिया हुआ है उनहत्तर। हम इस उनहत्तर में से हम इस उनहत्तर में से छियासठ माइनस करेंगे तो हमारा क्या बच जाएगा, तीन। यानी अगर हम प्रत्येक टीम में कम से कम ग्यारह खिलाड़ी दे रहे हैं तो शेष खिलाड़ी हमारा तीन अभी बच जा रहे हैं। तो हमसे पूछ रहा है कि किसी एक टीम के लिए सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी। तो देखिए प्रत्येक टीम में हम ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी दे रहे हैं तो शेष जो है तीन खिलाड़ी बच जा रहे हैं, तो हम एक किसी टीम को तीन खिलाड़ी दे दे रहे हैं तो उस टीम में सबसे बड़ा संख्या क्या हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। यानी उस एक टीम में चौदह खिलाड़ी हो जाएंगे। हमारा आंसर क्या निकल के आ जाएगा, ऑप्शन बी हमारा सही आंसर निकल के आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया 420 व्यक्ति के पास 10 सप्ताह के अंत तक चलने योग्य राशन है। यदि दो सप्ताह बाद 60 व्यक्ति और आ जाए और उसी दर से खपत करे तो वह राशन कितने सप्ताह चलेगा। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि 420 व्यक्ति के लिए 420 व्यक्ति के लिए 10 सप्ताह का राशन है, 420 व्यक्ति के लिए 10 सप्ताह का राशन है। और हमें क्वेश्चन में आगे दिया हुआ है कि यदि दो सप्ताह बाद 60 व्यक्ति और आ जाए, यानी दो सप्ताह बीत चुका है, तो अब शेष राशन कितना बच गया, अब शेष राशन बच गया 420 व्यक्ति का 8 सप्ताह का शेष राशन बच गया। अब देखिए इस राशन को इस राशन को पहले से 420 व्यक्ति थे, अब जो है 60 व्यक्ति और आ गए, यानी अब जो है व्यक्ति का संख्या कितना हो गया, 480 हो गया। तो हमसे पूछ रहा है कि इस 480 व्यक्ति के लिए ये जो शेष राशन बच गया ये कितना सप्ताह चलेगा, यानी हमने मान लिया कि एक सप्ताह चलेगा। तो देखिए हम इस इक्वेशन से x का वैल्यू निकाल सकते हैं। यहां से हमारा जीरो से जीरो कट जाएगा, आठ से अड़तालीस कितने बार में जाएगा, छह बार में, छह से बयालीस कितने बार में जाएगा, सात बार में, यानी यहां से हमारा x क्या निकल के आ गया, x निकल के आ गया सात सप्ताह। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, सात सप्ताह निकल के आ गया। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, सात सप्ताह निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है छह पुस्तक एवं छह कॉपी की कीमत सात सौ छप्पन रुपया है, लेकिन तीन पुस्तक एवं नौ कॉपी की कीमत छह सौ छियासठ रुपया है। एक दर्जन कॉपी की कीमत कितनी होगी? हमें क्या निकालना है, एक दर्जन कॉपी की कीमत निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि छह पुस्तक छह पुस्तक और छह कॉपी की कीमत हमें क्या दिया हुआ है, सात सौ छप्पन रुपया दिया हुआ है। और हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है तीन पुस्तक तीन पुस्तक और नौ कॉपी का हमें कीमत क्या दिया हुआ है, छह सौ छियासठ रुपया दिया हुआ है। और हमसे पूछ क्या रहा है, एक दर्जन कॉपी का कीमत पूछ रहा है, यानी हमें जो है कॉपी का कीमत निकालना है। तो हमें यहाँ पुस्तक काटना पड़ेगा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, ये जो है ये हमारा क्या है छः बी है, तो हम इसे भी छः बी बना लेते हैं। अब देखिए छः बी बनाने के लिए हम इसमें दो से गुना करेंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा छः बी हो जाएगा प्लस अट्ठारह सी हो जाएगा, और हम इसमें दो से गुना करेंगे ये हमारा हो जाएगा बारह, बारह एक तेरह, बारह एक तेरह, यानी ये हो जाएगा तेरह सौ बत्तीस रुपया। अब देखिए यहां से हमारा पहला इक्वेशन ये हो गया और ये हमारा दूसरा इक्वेशन हो गया। अब देखिए हम यहां दूसरे इक्वेशन में से दूसरे इक्वेशन में से पहले इक्वेशन को माइनस करते हैं, दूसरे इक्वेशन में से पहले इक्वेशन को माइनस करते हैं। तो देखिए दूसरा इक्वेशन हमारा क्या है, छह बी प्लस अट्ठारह सी इक्वल टू हमारा क्या है तेरह सौ बत्तीस रुपया है। और पहला इक्वेशन हमारा क्या है, छह बी प्लस छह सी इक्वल टू सात सौ छप्पन रुपया है। अब देखिए हम यहाँ माइनस करेंगे तो हमारा सिंबल चेंज हो जाएगा, यानी प्लस है तो माइनस हो जाएगा, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, प्लस है तो माइनस हो जाएगा। अब देखिए प्लस का छह बी और माइनस का छह बी आपस में कट जाएगा। हम यहाँ माइनस करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा बारह सी, और हम यहाँ माइनस करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, बारह में से छह जाएगा, ये कितना हो जाएगा छह, बारह में से पांच जाएगा सात, बारह में से सात जाएगा पांच, यानी यहां से हमारा क्या निकल के आ गया बारह सी इक्वल टू निकल के आ गया पांच सौ छिहत्तर, यानी बारह कॉपी का कीमत क्या निकल के आ गया पांच सौ छिहत्तर रुपया निकल के आ गया। और हमसे पूछ क्या रहा है, एक दर्जन कॉपी का कीमत पूछ रहा है। तो देखिए एक दर्जन में कितना होता है बारह होता है, यानी एक दर्जन कॉपी का कीमत हमारा क्या निकल के आएगा पांच सौ छिहत्तर रुपया निकल के आएगा। हमारा आंसर क्या निकल के आएगा पांच सौ छिहत्तर रुपया निकल के आएगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है एक परिवार में एक पिता व एक माता की औसत आयु छत्तीस वर्ष है, पिता माता व उनकी इकलौती बेटी की औसत आयु अट्ठाईस वर्ष है, बेटी की आयु कितनी है? हमें क्या निकालना है, बेटी की आयु निकालना है। अब देखिए पहले जो है माता और पिता की औसत आयु, यानी दो लोग हैं उनका हमें औसत आयु क्या दिया हुआ है, हमें औसत आयु छत्तीस वर्ष दिया हुआ है, छत्तीस वर्ष दिया हुआ है। उसके बाद माता पिता और इकलौती बेटी, यानी तीन लोग का, तीन सदस्य का हमें औसत आयु क्या दिया हुआ है, हमें औसत आयु अट्ठाईस वर्ष दिया हुआ है, हमें औसत आयु क्या दिया अट्ठाईस वर्ष। अब देखिए पहले जो है दो सदस्य का औसत आयु कितना है छत्तीस वर्ष, जब हम तीसरे सदस्य को शामिल कर रहे हैं तो औसत आयु कितना हो जा रहा है अट्ठाईस वर्ष हो जा रहा है, यानी औसत आयु जो है कितना से कम हो गया, औसत आयु कितना से कम हो गया, हम इस छत्तीस में से अट्ठाईस माइनस करेंगे ये हमारा क्या हो जाएगा आठ वर्ष, यानी औसत आयु जो है आठ वर्ष से कम हो गया। और जो है यहाँ सदस्य कितने हैं, यहाँ जो है तीन सदस्य हैं, यहाँ कितने सदस्य, तीन सदस्य, यानी हम इसमें तीन से गुना करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा चौबीस वर्ष, ये क्या हो जाएगा चौबीस वर्ष, यानी बेटी की जो आयु होगी, बेटी की जो आयु होगी वो 36 वर्ष से 24 वर्ष कम होगी, जिसके कारण हम बेटी की आयु जब शामिल कर रहे हैं तो औसत आयु जो है 8 वर्ष से कम हो जा रहा है। यानी यहां से हम बेटी की आयु निकाल सकते हैं। हम इस 36 वर्ष में से 36 वर्ष में से हम माइनस करेंगे 24 वर्ष, यहां से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, बेटी की आयु निकल के आ जाएगा। बेटी की आयु क्या हो जाएगा, बारह वर्ष हो जाएगा। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, बारह वर्ष निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया एक रेलगाड़ी चंडीगढ़ से 4 पीएम चलती है तथा पानीपत 7:15 पीएम पहुंचती है। रेलगाड़ी की औसत गति 40 किलोमीटर पर घंटा है। चंडीगढ़ और पानीपत के मध्य की दूरी कितनी है? हमें क्या निकालना, चंडीगढ़ और पानीपत के मध्य की दूरी निकालना है। अब देखिए हमें जो है क्वेश्चन में एवरेज स्पीड दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में एवरेज स्पीड दिया हुआ है, हमें जो है एवरेज स्पीड दिया हुआ है। एवरेज स्पीड कितना दिया हुआ है, 40 किलोमीटर पर घंटा। और देखिए चंडीगढ़ से रेलगाड़ी कब चल रही है, 4 पीएम में चल रही है, और पानीपत कब पहुंच रही है, 7:15 पीएम में पहुंच रही है। यानी पानीपत पहुंचने में टाइम कितना लग रहा है, पानीपत पहुंचने में टाइम कितना लग रहा है, पानीपत पहुंचने में तीन घंटा पंद्रह मिनट का, तीन घंटा पंद्रह मिनट का टाइम लग रहा है। पानीपत पहुंचने में तीन घंटा पंद्रह मिनट का टाइम लग रहा है। अब देखिए हमें एवरेज स्पीड पता है और हमें समय पता है, तो हम यहां से डिस्टेंस निकाल सकते हैं। तो हमें सबसे पहले सबसे पहले देखिए हमारा एवरेज स्पीड जो है किलोमीटर पर घंटा में दिया हुआ है और टाइम हमारा क्या है, तीन घंटा पंद्रह मिनट। तो हमें इस पूरे टाइम को घंटा में चेंज करना पड़ेगा। पूरे टाइम को घंटा में चेंज करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, हम इस पंद्रह मिनट में हम इस पंद्रह मिनट में साठ से भाग देंगे, पंद्रह में साठ से भाग देंगे तो ये भी हमारा घंटा में चेंज हो जाएगा। ये पंद्रह से कितने बार में जाएगा, चार बार में, यानी यहां से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, हम इसे ऐड करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा तेरह बटा तेरह बटा चार घंटा हो जाएगा, तेरह बटा चार घंटा हो जाएगा। अब देखिए हमारा समय जो है घंटा में निकल के आ गया, तो हम यहाँ से डिस्टेंस निकाल सकते हैं। हमारा डिस्टेंस क्या निकल के आ जाएगा, डिस्टेंस निकल के आ जाएगा, हम स्पीड में यानी 40 किलोमीटर पर घंटा में हम गुना करेंगे टाइम से, टाइम हमारा क्या है तेरह बटा चार घंटा, चार से चालीस कितने बार में जाएगा, दस बार में। यहां से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, यहां से हमारा निकल के आ जाएगा 130 किलोमीटर। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, 130 किलोमीटर निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर क्लास अच्छा लगे तो क्लास को लाइक करिएगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बाय बाय।